कि उनकी गरीबी दूर हो सकती है वो जो गरीबी में जिन्दगी जीए हैं उनके बच्चों के नसीब में वो गरीबी नहीं रहनी चाहिए हमने ऐसी ऐसी नीतिया बनाई हर गरीब अपनी गरीबी का उस गरीबी को खात्मा करने का उस गरीबी को पराजित करने का सबसे बड़ा सिपाई बन करके मोदी का साथी बन गया बाजपास सरकार ने बहुत धैरिय से काम किया बहुत इमांदारी से काम किया मोदी के लिए देश की सबसे बड़ी जाती एक ही जाती है और मोदी का ये बार बार कहना कि अगर मेरे देश में सबसे बड़ी जाती कोई है तो एक ही है वो जाती है गरीब जो गरीब है ये मोदी उसका सेवक है मोदी उसका भाई है मोदी उसका बेटा है भाजपास सरकार ने जो नीतिया बनाई उससे आज देश में गरीबी कम हो रही है हमारे सेवाकाल में सिर्फ पांच साल में साड़े तेरा करोड से जादा लोग गरीबी से बाहर आए हैं जो गरीबी से बाहर निकले हैं वो आज मोदी को कोटी कोटी आश्रवाद दे रहे हैं इसलिए गरीबों की ये एक जुड़ता आज गरीब एक जुड़ हो रहा हैं गरीब नए आत्मविस्वास से भरा हुआ हैं और गरीब तैक करके बैठा हैं कि अपने संतानों को पास गरीबी की जिन्दगी जीने के लिए मजबूर नहीं करेंगे आज गरीब एक जुड़ हो रहा हैं गरीब एक जाती के रुप में साथा करके कंदे से कंदा मिला करके गरीबी से बाहर निकान ले के लिए मोधी की महस्यना बन चुका है लेकिन ये जो गरीबों की एकता है ना गरीब ने जब अपनी एक ही जाती मान ली है गरीब तो ये राजनितिक दलों के पेट में चुहे दोड़ने लगे है उनको लगने लगा है कि गरीब की एक ही जाती अगरी खटी हो गई अगर ये एक ताकत बन गई तो ये आज तक जूट चलाने वालों की दुकाने बंद हो जाएगी ऐसे राजनितिक दलों की दुकान चलाने के लिए उन्होंने नए खोईल खेले है अब गरीब को भी बाटना गरीब की एक ताको तोड़ना गरीब के सपनों को भी चीत कर देना गरीब को ही आपस में लड़ा लेना एक नया खेल शुरू किया है इसलिए राजनितिक दल गरीबों की एकता तोड़ने के लिए नए नए शडियंत्र कर रहे हैं नए नए भाशाएं बोल रहे हैं जाती वाद का जहर वहां गोल रहे हैं इसलिए मैं आज आपको इन सभी राजलिती दलों से आगा कर रहा हूं हमें गरीबों की एकता तोड़ने वाली हर्ट साजीस को एक जुट होकर नाकाम्याब करना है हम गरीबों की एकता को मजबूत करना है हमें मिलकर गरीबी को परास करना है मेरे परिवार जनों आत्म विश्वास से भरे हुए गरीब से स्वाभिमान से भरे हुए गरीब से कॉंग्रेस नफ्रत करती है कॉंग्रेस हमेशा चाहती है कि गरीब हाथ पहलाए उसके सामने खड़ा रहे इसलिए वो गरीब को गरीब बनाए रखना चाहती है इसलिए केंद्र की भाजबा सरकार गरिब के लिए जो भी काम सुरू करती है यहां की कॉंग्रेस सरकार उसे रोकेज़ के लिए पूरी ताकट लगा देती है आप देखिए पूरे देश में गरिबों के लिए पी एम आवास योजना से करोणों गरिब परिवारों को पक्के घर मिल चुके है इन गरों की रजिस्ट्री महिलाओं के नाम भी होती है लेकिन चत्तिजगर की कॉंग्रेस सरकार पिछले पांच साल से ठान के बैटी है कि मोदी को गरिबों के घर वो नहीं बनाने देंगी मैं आप से एक बात जरूर कहूंगा जैसे आपने पिछले पांच साल से कॉंग्रेस का अन्याय जेला है कॉंग्रेस के प्रस्टाचार को जेला है कॉंग्रेस के भाई पतिजाबात को जेला है अब मेरे चत्तिजगर के भाई बहनों मुझ पर भरोसा करो अब सिरफ तीस दिन बाकी है सिरफ तीस दिन बाकी है फिर आपको ये मुसिबत से मुक्ति मिलने ही मिलने है तीन दिशाबर को नतीजे आएंगे और भाजपा की सरकार बननी तय हो जाएगी मैं आपको गारंटी देता हूँ मैं आपको गारंटी देता हूँ भाजपा सरकार बनते ही 36 गड़ के लाखों गरीब परिवारों को तेजी से पक्के घर मिलेंगे गरीब को सौचालय देने का काम हो हमारी गरीब को मुप्त गैस कनेक्शन देने का काम हो हर गर नल से जल पहुंचाने का काम हो भाजपा सरकार बनने के बाद ऐसे हर काम में तेजी ला जाएगी और ये 36 गड़ के हमारी बेहनों बेटियों को मोदी की गारंटी है मेरे परिवार जनो मैं आपके बिच से ही दिकल आज यहां पहुंचा हूँ गरीबी की चिंता गरीब की चिंता करना मैं मेरा जीमन धर्म बानता हूँ दोस्तों यह मेरी चिंता है जब कोरोना का संकट आया तो गरीब की सबसे बड़ी चिंता थी अपने बच्चों को खाना क्या खिलाएंगे कोई भी मां खुद पेट बाद कर सो सकती है लेकिन अपने बच्चे को भूख से बिलगता हुआ नहीं देख सकती है कोई भी पिता मद्दूरी करनी पड़े तो करेगा रात रात काम करना पड़ेगा तो करेगा कोई भी काम करना पड़े तो करेगा लेकिन अपने बच्चों को भूखा नहीं देख सकता लेकिन कोरोना महामारी में तो सब कुछ ठप पड़ गया था, पूरी दुनिया संकट पे थी, तब मैंने ताई किया कि किसी गरीब को मैं भूखान नहीं सोने दूँगा। तिस गड़ के लाखों गरीबों को मुप्त चावल और चना मिल रहा है। साथियों, प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना, सरकार के हिसाब से इस दिशंबर में पूरी हो रही है। करके आया है, यह आपका बेटा, आपके भाई, उसने एक और निश्चे कर लिया है। मेरे गरीब भाईयों बेहनों मैं देश के गरीब भाईयों बेहनों को आज दूर की धरती से बताना चाहता हूँ, मैंने निश्चे कर लिया है। देश के असी करोड गरीबों को मुप्त राशन देने वाली योजना को बाजपात सरकार अब अगले पांच साल के लिए और बढाएगी। प्राइखधाश के लिए और धविजना को आवने के लिए अजना झमा जाने को आपका प्यार וश्री यक निश्चे कर आप की अण सेध्यों देनेisख़ता प्यार्णा को गोज्याम को मुष्ये जाएख़ाशन yeah कि वह संदूल है जो हमेशा पभीत्र निर्णे करने की ताकत देते हैं कि ठीच fiber निश्चे करने की ताकत देती हैं और 802,000 गरीब उनकी थाली में भोजन पहुंचना कितना बड़ा पुन्य का काम कितना बड़ा सेवा का काम आप मेरे आपके आशिरवाद से हो रहा है और मेरे भाईयों बेहनों यह चुनावी सभा नहीं यह वादा नहीं है यह मोदी की गारंटी है और मैं अपने चतिजगड के भाई बेहनों को एक और बात कहूंगा यहां के अनेक साथी काम के लिए रोजी रोटी कमाने के लिए किसी और काम से बहार जाते हैं भाजपा सरकार ने ऐसा इंतजाम किया है कि आप देश के किसी भी हिस्से में जाएं तो भी आपको मुप्त राशन मिलता रहेगा और इसलिए ही मोदी ने आपको वन नेशन वन राशन कार की सुविदा दिये पहले काड होता था ना एक दुकान से दूसरी दुकान में भी जाए तो गुस्ने नहीं जेता था वो कहता था इधर का नहीं है उदर जाओ वो कहता था उदर तो खाली हो गया तो बोले यहां में नहीं मिल सकता यह जमाना था यह मोदी का जमाना देखिए आप हिंदुस्तान में कहीं पर भी जाएए आपका 36 गड़ का कार दिखाएंगे ना मोदी का गारंटी कार हिंदुस्तान के किसी भी कौने में आपको भूका नहीं रहने देगा मेरे भाईयों बहनों बाजबा सरकार आपके इलाज की भी चिंता कर रही है अगर गरीब गरीबी से बहार निकल चुका है आ रहा है और घर में एक बिमारी आ जाएं तो फिर बेतर अब पांच साल साथ पीछे चला जाता है फिर गरीबी के चकर में फ़स जाता है मैं मेरे गरीब को बापेश फिर से गरीबी में लोटने नहीं देना चाहता और इसलिए मैंने ताई किया कि बीमारी का खर्चा उसका बेटा उठाएगा मोधी उठाएगा आईश्मान भारत योजना के तहट पांच लाख रुप्य के मुप्ति लाज की सुविदाम ने दी है पांच लाख रुप्य तक एक नया पैसा नहीं देना पड़ेगा भाई यहां का मेरा कोई भाई भेहन सिरफ चत्तिस गड़ में नहीं अगर किसी काम से वो डिल ली गया है कुलकता गया है उड़ी सामें जगनाज जी के दर्सन करने कजा है ऐयोध्य में प्रभूराम जी के दर्सन करने कजा है और कहीं कुछ हो गया बिमारी हो गई तो ये मोदी ने ऐसी गारंटी दी है कि वहाँ का डॉक्टर भी बिना पैसे आपका इलाज करेगा और मोदी उसकी चिंता करेगा लेकिन मेरे साथियों गरीब के इलाज को लेकर कॉंग्रेज की सच्चाई भी आपके सामने रखना चाहता हूँ हमने गरीबों को सस्ती दवाई मिले इसके लिए हिंदुस्तान के कोने कोने में जन आउसदी केंद्र खोला यह जन आउसदी केंद्र में जो दवाई सौर रुपय में मिलती है ना वह 10 रुपय में मिल जाती है जो दवाई सो रुपय में मिलते हैं वो दवाई किस जगाय पर बीस में मिल जाती है इतना गरीब और मध्यमबर की मदद की लेकिन ये 36 गड़ में ऐसी सरकार है ऐसी जनवीरोधी सरकार है ऐसी ब्रस्त सरकार है कि उसने 36 गड़ में जन आउसदी केंद्रों को ही ताने लगा गरीबों से इतनी नफरत करती हैं कि मेरे परिवाण जनों मोधी जो ये गारंटी दे रहा है ना कि जो गारंटी पूरी कर रहा है उसके सबसे बढ़े लाबारती हमारे दलीत, हमारे OBC, हमारे आदिवासी, हमारे महनत कसमदूर, हमारे समाज के बंचित लोग है OBCIO को कॉंग्रेस दें, समयधानिक दर्जान नहीं दिया ये काम आपके बेटे ने जैसे ही आपने दिल्ली बिठाया ना, उस काम को भी कर दिया मेडिकल कॉंग्रेस में, जो कोटा मिलता है, उसमें भी कॉंग्रेस ने OBC आरक्षन नहीं दिया ये काम भी भाजपाने ही किया, साउंसद और विधान सभाओं में, दलीत और OBC वर को सबसे अधिक भागिदारी भाजपाने दिये, केंद्रियम मंत्री मंदल में सब से अधिक OBC मंत्री भाजपा सरकार में है, और कॉंग्रेस क्या कर रही है, कॉंग्रेस एक OBC प्रधान मंत्री, एक OBC प्रधान मंत्री को भी, सुबे साम, पानी पी पी करके गाली देती रहती है, चलो भज़िख, आपको पेट में दर्ध होता है कि OBC कैसे प्रधान मंत्री बन गया, हम मोधी को गालिया दे रहे हैं, चलो मोधी गरीब का बेटा है, आपको तो हक है गालिया देने का, आपके मन में मोधी के लिए नफरत है उसकी जाती के लिए नफरत है गालिया देते जा रहे हैं लेकिन कॉंग्रेस को मोधी को जितनी भी गालिया देजिए परमातमा और मेरी देश की माताए बैते मोधी की रक्षा करेगी लेकिन OBC को गाली देना बन कीजिए हर OBC कोई बताना चाहिए Congress पूरे OBC समाज को क्यों गालिया दे रही है मोदी अगर OBC है तो इसमें पूरी OBC जाती का क्या गलती है भई आखिर क्यों Congress 36 गड़के साह समाज को गालिया दे रही है क्यों Congress पूरे साहू समाज को इस चोर बता रही है Congress के गनेता मैं नाम नहीं लेना चाहता मोदी को गालिया देने के साथ ही पूरे OBC समाज को गालिया देते फिरते और मोदी पूरे समाज को चोर के दिया कॉट्टे सजा ठोक दी और सुप्रिम कोट ने भी सजा माफ नहीं की जेल जाने की मैं थोड़ा मोका थोड़ा लंबा कर दिया है बस मैं जानता हूं पूरे देश का OBC समाज ऐसी कॉंग्रेस को कभी माफ नहीं करेगा मेरे परिवार जनो चत्तिश गड़ को राजजमने पचीश साल होने जा रहे हैं अब अगले पतीश साल चत्तिश गड़ के विकास के लिए बहुत महतों पून है आने वाले साल चत्तिश गड़ के नहुजवानों का बविश्चन निर्धारित करेंगे भाजपा के पास चत्तिश गड़ को देश के टॉप टेंट सम्रुद्ध राज्यों में लाने का एक ठोस रोड मैफ है कॉंग्रेस ने दसों को तक केंदर में सरकार चलाई लेकिन चत्तिश गड़ में कारखानों का विस्तार नहीं किया आपने मोधी को अवसर दिया तो बिलाई के कारखाने का विस्तार और आदुनिक नहुआ बस्तर में भी दुनिया के आधुनिकतम स्टील कार खानों में से एक लोकारपण हमने करके दिखाया कार खानों के लिए जरूरी रेल रोड इसकी सुविधा भी ते नव वर्सों में केंद्र की बाजपा सरकार ने अबुत्पुर विस्तार किया है हमने दिल्ली राजहरा दल् ताड़ों की तक की रेल लाइन का काम पूरा किया जल्दी ये लाइन रावगार तक भी पूरी की जाएगी ये पूरी योजना दल्ली राजहरा नगर को नया जीवन मिलेगा बाजपा सरकार में चतिसगड को रेलवे के लिए बीस गुना ज्यादा बजट मिला है बाजपा कि विशा का पंट्डम आर्थिक कोड़ोर हो राइपूर धनबाग आर्थिक कोड़ोर हो इससे यहां क्या उद्यों की विखास में ही तेजी आने वाली है साथियों आज पुरे देश में किसानों और पसुपालन को प्रोचसाहिं दिया जा रहा है आप जो भी दान उगाते हैं उसका दाना दाना केंद्र की बाजपा सरकार करीती है केंद्र सरकार ने एक लाग करोड़ पे से जादा चतिसगड़ के किसानों को दिये हैं जबकि कॉंग्रेस यहां चिर्फ जुड बोलती है अब चतिसगड़ बाजपा ने दान किसानों से जो वादा किया है उसे सरक बनते ही पूरा किया जाएगा आधी वाजिक शित्रों में वन उपजों से संब्रुदिन लाने के लिए केंद्र की भाजपा सरकार बंदन योजना भी चला रही है तेंद उपत्ता सहीध हर वन उपज के अधिक से अधिक दाम आपको मिले ये भी भाजपा का आपके बादा है मेरे परिवार जनों 36 गड़वे के मांदार और कानून का राजथापी तरने वाली भाजपा सरकार की जरुरत है जहां हिंसा और अप्राज चरम पर होते हैं महां विकास नहीं होता कॉंग्रेस से यहां के कानून व्यवस्ता भी संबल नहीं पा रही है आखिर मलकत स्रीं का क्या गुना था आखिश्वर साउजी के बेटे का क्या गुना था हम ऐसी अंदेरगर्दी से 36 गड़ को बाहर निकालना है आप देखिए कितना दर्द है चेहरे पर हिंसा और अपराद पर लगाम लगाने का काम सरफ बाज़पा ही कर सकती है यह हमारा ट्रैक रिकर्ड है य मेरे परिवार जनो 36 गड़ के विकास के लिए कमल के फुल पर आपका जो बोट पड़ेगा ना